तो हम पहुंच गए हैं Exercise 3.3 में। अब स्टार्ट कर लेते हैं इसको। तो पहला क्वेश्चन ये दिया हुआ है, use the bar graph figure, uh, 3.3 to answer the following questions. यहाँ एक बार ग्राफ दिया हुआ है और उस बार ग्राफ में, अ, स्टूडेंट्स और उनके पेट्स का डिटेल दिया हुआ है कि class 7 के स्टूडेंट्स जो है किस किस स्टूडेंट, मतलब कितने स्टूडेंट्स के पास में कौन-कौन सा पेट्स है, डॉग्स है, कैट्स है, रैबिट्स, हैमस्टर्स और अदर्स। तो इसमें जो पहला प्रॉब्लम पूछा गया है, पहला क्वेश्चन पूछा गया है इस बार ग्राफ को देख के जो आंसर करना है वो है which is the most popular pet. और जो सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है इसका बी, वो बोल रहा है how many students have dog as a pet. तो ये जो ग्राफ दिख रहा है इस ग्राफ में आप देखोगे तो दो एक्सिस है, हॉरिजॉन्टल लाइन को एक्स एक्सिस बोलते हैं और वर्टिकल लाइन को वाई एक्सिस। तो एक्स एक्सिस में, अ, एनिमल्स का डिटेल दिया हुआ है, पेट एनिमल्स कौन-कौन से हैं, और वाई एक्सिस जो है जहाँ पर 0 से 12 तक का नंबर लिखा हुआ है वो स्टूडेंट्स का, अ, डिटेल है कि कितने स्टूडेंट्स के पास कितने सारे डॉग्स या कैट्स या रैबिट्स या जो कोई भी, अ, पेट एनिमल है। तो इस ब्रा-, बार ग्राफ को देख के इन दो क्वेश्चंस का आंसर बताना है। तो चलिए इसको समझते हैं वाइट बोर्ड में कि किस तरीके से एक बार ग्राफ को रीड किया जाता है। तो इस तरह का ग्राफ जो है आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है। तो ग्राफ को रीड करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ जो हमेशा आपको ध्यान में रखना है। ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये होता है एक्स एक्सिस, इसको बोलते हैं एक्स एक्सिस, और ये जो वर्टिकल लाइन होता है इसको बोलते हैं वाई एक्सिस। तो जब कभी भी मैं आगे किसी भी, अ, प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए आपसे एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस के बारे में जिक्र करूं तो आपको समझ जाना है कि एक्स एक्सिस मतलब ये लाइन है और वाई एक्सिस मतलब ये लाइन है। ये अब देख लेते हैं इस ग्राफ को बार ग्राफ क्यों बोलते हैं, क्योंकि इस ग्राफ में बार बने हुए हैं। ये आप देख लोगे ये बार जैसा बना हुआ है, ठीक है। ये सारे ये हमको डेटा बताता है, बार के रूप में हमको डेटा बता रहा है। क्या डेटा बता रहा है कि कितने स्टूडेंट्स के बाद, यहाँ पर देखिए वाई एक्सिस में स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है और एक्स एक्सिस में नंबर ऑफ सॉरी पेट्स है, नेम ऑफ द पेट्स है, ठीक है। यहाँ पर ये आपको पेट्स एनिमल के नाम दिए हुए हैं, आ, किसी ने कुत्ते पाले हुए हैं तो उसका डॉग दिया है, किसी ने बिल्ली पाला हुआ है, कैट दिया हुआ है, किसी ने खरगोश पाला हुआ है, हैमस्टर है, अदर्स। तो अदर्स में बहुत सारे दूसरे जानवर जो उनको, आ, उनके घर में पाले गए होंगे, गाय हो सकती है, आ, बकरी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो ये है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कि कितने स्टूडेंट्स हैं, कौन कौन, कौन कौन से एनिमल्स को पाला है। तो अब देख लेते हैं जो हमारा पहला प्रॉब्लम पूछ रहा है, ठीक है, प्रॉब्लम ए।
यहाँ पर अच्छा एक चीज़ और देखिए कि यहाँ पर एक यूनिट होता है, एक यूनिट में आ, कितना डिस्टेंस है हमको वो बताना होता है। तो वाई एक्सिस जैसे आप देखोगे तो यहाँ पर ज़ीरो के बाद टू है, टू के बाद फोर है, फोर के बाद सिक्स है, यानी कि ये जो वन यूनिट है यहाँ पर one unit is equals to two लिख सकते हो। अगर डिस्टेंस होगा तो सेंटीमीटर में लिख लोगे या टू स्टूडेंट्स लिख सकते हो, जो कुछ भी होगा, ठीक है। डिस्टेंस होगा तो सेंटीमीटर, मीटर या किलोमीटर में लिख सकते हो। वेट होगा तो ग्राम या किलोग्राम में। इस तरीके से आपको यूनिट डिफाइन करना पड़ता है कि एक यूनिट में कितना वैल्यू आएगा। यहाँ पर एक यूनिट में दो स्टूडेंट्स का वैल्यू आ रहा है। तो अब देख लेते हैं, सबसे पहला जो प्रॉब्लम पूछा हुआ है इस क्वेश्चन में वो बोल रहा है which is the most popular pet. अब मोस्ट पॉपुलर पेट का मतलब क्या हो गया, वो पॉपुलर किसको कहा जाएगा, जो जानवर सबसे ज़्यादा हो, ठीक है। अगर यहाँ इस ग्राफ को देखोगे तो ये जो डॉग है, डॉग कितने स्टूडेंट्स के पास है, एट स्टूडेंट्स के पास डॉग है। ये एट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, ठीक है, एट स्टूडेंट्स के पास डॉग है। कैट का देखोगे तो कैट का बार जा रहा है टेन तक, यानी कि टेन स्टूडेंट्स के पास कैट है। रैबिट का देखोगे तो दो स्टूडेंट्स के पास, क्योंकि रैबिट का बार जो है यहाँ तक जा रहा है तो दो स्टूडेंट्स के पास रैबिट है। और हैमस्टर अगर देखते हैं तो हैमस्टर जो है यहाँ फोर और फाइव के बीच में है, तो फोर और फाइव के बीच में क्या नंबर आएगा, फाइव आएगा ऑब्वियसली। तो हैमस्टर जो है पाँच स्टूडेंट के पास में है। और यहाँ पर अगर देखोगे टू और फोर के बीच में अदर्स है, टू और फोर के बीच में आएगा थ्री, तो ऑब्वियसली अदर्स में कुछ भी हो सकता है, तीन ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके पास इन जानवरों को छोड़ के कोई दूसरा पालतू जानवर है। तो अब देख लेते हैं मोस्ट पॉपुलर। मोस्ट पॉपुलर बोलने से वो जानवर जो सबसे ज़्यादा लोगों के पास में है। आप देखोगे अगर डॉग तो एट लोगों के पास है और जो कैट है, कैट दस स्टूडेंट्स के पास में है, तो हम ये बोल सकते हैं कैट जो है वो ज़्यादा पॉपुलर है, इसका आंसर होगा कैट, ठीक है। अब इसका बी ले लेते हैं, जो इसका बी है, बी बोल रहा है how many students have dog as a pet, कितने स्टूडेंट्स के पास डॉग जो है, कुत्ता जो है वो पालतू जानवर के रूप में है उनके पास में। तो आप देखोगे डॉग जो है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ये डॉग का बार जा रहा है एट तक, तो number of students Y axis में हमारा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, तो ये आठ स्टूडेंट्स के पास डॉग है, इसका आंसर होगा एट स्टूडेंट्स, ठीक है। इस तरीके से बार ग्राफ को रीड करके उसका डेटा हमको डिफाइन करना होता है। तो ये हो गया एक्सरसाइज 3.3 का पहला प्रॉब्लम।